कोई भी देश किसी की देश की सहायता करने के लिए तत्पर तैयार होता है। इसे देखते हुए भारत ने सर श्रीलंका नमस्कार। जैसे जैसे विस्तार बढ़ता रहता है किसी भी सेक्टर का, वैसे वैसे वो काम अलग अलग देशों में जाता रहता है। कोई भी देश किसी की देश की सहायता करने के लिए तत्पर तैयार होता है। इसे देखते हुए भारत ने सर श्रीलंका के साथ सौर ऊर्जा प्लांट लगाने का एक विचार किया है और उसके तहत उन्होंने वहां पर हस्ताक्षर किए हैं, यानी कि एक पार्टनरशिप कर ली है सौर ऊर्जा प्लांट को श्रीलंका में लगाने के लिए। तो भारत सहायता करना चाह रहा है और सौर ऊर्जा के क्षेत्र में भारत बड़ी मजबूती की तौर पर आगे निकल रहा है। महामारी के टाइम से, यानी कि जब ये कोरोना का टाइम आया था तो हर देश में अलग तरीके से बेरोजगारी और जो भी काम काज थे वो ठप हो गए थे और काफ़ी चीज़ों का सामना हर देश को करना पड़ा था। लेकिन श्रीलंका इससे ज़्यादा प्रभावित हुआ क्योंकि पर्यटन का भी स्तर वहाँ पर बहुत कम हो गया था और कहीं ना कहीं बेरोजगारी वहाँ पर बढ़ती गई थी। तो इसे देखते हुए कठिनाइयों का सामना श्रीलंका कर रहा था। तो भारत ने इसको सौर ऊर्जा को क्षेत्र को बनाने के लिए, बढ़ाने के लिए, यानी कि श्रीलंका की हेल्प करने के लिए भी कह सकते हैं, वहाँ पर एक प्लांट लगाने का एक समझौता श्रीलंका के साथ कर लिया है। ये ये दर्शा रहा है कि आने वाला सेक्टर सर सौर ऊर्जा पे ज़्यादा आधारित होने वाला है और भारत अपने देश की नहीं बल्कि पड़ोसी देशों में भी अपने प्लांट खोलना जा रहा है, जिससे कि उनका भी वहाँ पर फ़ायदा हो और भारत को अलग क्षेत्र में सौर ऊर्जा में अलग कामयाबी देखने को मिले। तो देखने को मिले। तो ऐसी न्यूज़ देखने के लिए सर जुड़े रहिए डीप सर्च के साथ।